तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं oracale credit limited के बारे में, जो कि एक फाइनेंस सेक्टर की कंपनी है दोस्तों, और इसका कल क्वार्टरली रिजल्ट आया है, हाफ ईयरली रिजल्ट आया है। तो दोस्तों हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि कैसा परफॉर्मेंस रहा है कंपनी का, कैसा इसने क्वार्टरली रिजल्ट में अपना परफॉर्मेंस किया है। सो वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है, वीडियो को पूरा देखिएगा। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल को वेट कर रहे हैं तो चैनल को अभी सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लीजिएगा, ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा और आपको ऐसे मल्टीबैगर स्टॉक मैं आपको बताता रहता हूँ अपने चैनल पर, और ऐसे स्टॉक जिनमें आपको फंस आप फंस सकते हो, ट्रैप हो सकते हो, या फिर आपको कब एंट्री लेनी है, कब एग्जिट करना है, कितना इन्वेस्टमेंट करना है, कब प्रॉफिट बुक करना है, वो सारी चीज़ें मैं आपको डिस्कस करता रहता हूँ। सो लेट्स स्टार्ट यहाँ पे। तो दोस्तों हम यहाँ पर कंपनी का हाफ ईयरली का रिजल्ट देख रहे हैं और यहाँ पर आप देख सकते हो इसका हम सबसे पहले देखेंगे नेट इनकम। देखो ये है इस कंपनी का नेट, नेट इनकम है ये, ठीक है। और हम यहाँ पर देखेंगे दोस्तों इस कंपनी का 60, देखो ऑल वैल्यू लैक्स में है, ठीक है, ऑल वैल्यू लैक्स में है। तो यहाँ पर इस क्वार्टर की अगर हम बात करें दोस्तों, ये है करंट क्वार्टर जिसका रिजल्ट आया है, ठीक है, ये है इससे प्रीवियस क्वार्टर, ठीक है, और ये है सेम प्रीवियस ईयर का सेम क्वार्टर, ठीक है। तो यहाँ पर इस क्वार्टर में जो इसकी दोस्तों नेट इनकम है वो 65.06 है और इससे प्रीवियस क्वार्टर में थी 78.88, ठीक है, और इससे प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थी 9.53। तो यहाँ पर दोस्तों एक चीज़ देखो आप, यहाँ पर आपको इस क्वार्टर में जो कंपनी की सेल्स दिखाई दे रही है वो है 65 और इससे प्रीवियस क्वार्टर में थी 78, ठीक है। तो आपको दिख रहा होगा कि यहाँ पर इसमें गिरावट ही देखने को मिली है इस क्वार्टर में कंपैरिजन टू प्रीवियस क्वार्टर में, ठीक है। लेकिन प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर की कंपैरिजन की अगर हम बात करते हैं तो कंपनी में ग्रोथ देखने को मिली है काफ़ी अच्छी खासी, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें एक्सपेंस की, तो क्योंकि एक्सपेंस यहाँ पर दोस्तों टोटल एक्सपेंस है ये, ये इसके टोटल एक्सपेंस है सेवनटीन पॉइंट नाइन एट है और इससे प्रीवियस क्वार्टर में थे twenty three, twenty three point six zero और इससे प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में थे थ्री पॉइंट एट नाइन। तो इस कंपेरिजन के क्वार्टर में एक्सपेंस बढ़े हैं, ठीक है। और इस कम, इस प्रीवियस क्वार्टर की, प्रीवियस क्वार्टर की कंपैरिजन की बात करते हैं तो एक्सपेंस घटे हैं, ठीक है, क्योंकि इससे लास्ट क्वार्टर में जून वाले क्वार्टर में थे दोस्तों 23.6 लाख सिक्स जीरो के और इस क्वार्टर में 70.98 के। सो नो डाउट कि यहाँ पर कंपनी का टोटल इनकम भी घटा है, ठीक है, टोटल इनकम घटा है तो एक्सपेंस भी घटा है। तो यहाँ पर हमें इससे कोई ज़्यादा वो फर्क नहीं पड़ने वाला कि हम ये सोच लें कि नहीं अच्छी चीज़ है, कंपनी का एक्सपेंस घट गया, एक्सपेंस घटा है तो जहाँ पर हमारा इनकम भी तो घटा है सर यहाँ पर, ठीक है। सो इससे हमें ज़्यादा खुश नहीं होना है। ऑल ओवर हम देख रहे हैं यहाँ पर तो कंपनी का नेट इनकम सर, सर कम हुआ है तो कंपनी का नेट प्रॉफिट भी कम हुआ होगा। सो यहाँ पर हम देख ही लेते हैं। तो यहाँ पर हम देखेंगे दोस्तों नेट प्रॉफिट, देखो एक तो होता है यहाँ पर ये चीज़ कहाँ गया, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स होता है, ठीक है, और एक होता है profit before exceptional item and tax, ठीक है। तो इन दोनों को मिला करके ये आया आपका नेट प्रॉफिट। कितना है नेट प्रॉफिट सर आपका? तो यहाँ पर आप देखोगे ये है आपका नेट प्रॉफिट thirty four point eight three और इससे प्रीवियस क्वार्टर में दोस्तों था इसका forty four zero point nine one nine one, ठीक है, और इससे प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था फोर पॉइंट टू टू टू। तो इस कंपैरिजन, इसके कंपैरिजन में मतलब प्रीवियस ईयर 2021 के सेम क्वार्टर के कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ है दोस्तों, 34.83 है। लेकिन प्रीवियस क्वार्टर की कंपैरिजन की अगर हम बात करते हैं तो 40 से घट करके 34 रह गया नेट प्रॉफिट। वो तो रहना ही था क्योंकि कंपनी का नेट इनकम में गिरावट जो देखने को मिली है। सो, यहाँ पर हमें कंपनी का रिजल्ट थोड़ा सा नेगेटिव ही नज़र आ रहा है, अच्छी परफॉर्मेंस नहीं किया है इस क्वार्टर में कंपनी ने। और अगर हम कंपनी के ईपीएस की बात करें दोस्तों यहाँ पे, तो हमें ईपीएस भी देखने को मिल रहा है। ये है दोस्तों कंपनी का ईपीएस, अर्निंग पर शेयर ये, ठीक है। तो यहाँ पर हम देखेंगे इस क्वार्टर में कंपनी का ईपीएस है 0.502 और इससे प्रीवियस क्वार्टर में था 0.590 और इससे प्रीवियस ईयर के सेम क्वार्टर में था 0.076। तो इस इसकी कंपैरिजन में काफ़ी अच्छी खासी ग्रोथ देखने को मिली, लेकिन प्रीवियस क्वार्टर के कंपैरिजन में मतलब लास्ट क्वार्टर के कंपैरिजन की अगर हम बात करते हैं तो इसमें काफ़ी हमें कमी देखने को मिली है, गिरावट देखने को मिली है, हम ये कह सकते हैं, क्योंकि इस क्वार्टर में 0.502 का और इससे प्रीवियस क्वार्टर में था 0.590 का। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर कमी ही नजर आई है कंपनी के क्वार्टर में दोस्तों, थोड़ी नेगेटिविटी ही हमें दिखाई दी है। सो अगर हम बात करें कंपनी का ऑल ओवर परफॉर्मेंस कैसा रहा है दोस्तों, तो कुछ खास नहीं रहा है। हाँ, और छोटी कंपनी है बहुत ही और कंपनी का परफॉर्मेंस भी कुछ खास नहीं रहा है। अब हम बात करें सर कंपनी का परफॉर्मेंस खास नहीं रहा है तो अब हम क्या करना चाहिए? सो don't worry दोस्तों, यहाँ पर कंपनी फाइनेंशियल सेक्टर की कंपनी है और यहाँ पर आपको बता दूं बहुत ही छोटी कंपनी है, माइक्रो कैप कंपनी एक सौ सत्तावन करोड़ का, ठीक है। इसका मार्केट कैप है, आप देख पा रहे हो स्क्रीन पे एक सौ सत्तावन करोड़ का ओनली मार्केट कैप है, दो सौ छब्बीस रुपये इसकी करंट प्राइस है, एक सौ इक्यावन इसका पी रेशियो हो गया है दोस्तों। और यहाँ पर आप देख डेट की बात करते हैं zero point one four crore का है और रिजर्व जो one point six eight crore का रिजर्व है। तो हम ऑल ओवर कह सकते हैं कंपनी डेट फ्री है। और यहाँ पर हम प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करते हैं तो वो भी थोड़ी सी कम ही है, 46.1 है। तो ये चीज़ जो है कंपनी को बहुत ज़्यादा रिस्की बना देती है। और यहाँ पर अगर हम बात करें कंपनी की एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं, 1.0 करोड़ के हैं और, और लाइबिलिटीज़ 0.50 करोड़ के, तो कंपनी के पास एसेट्स काफ़ी अच्छे हैं।
तो यहाँ पर दोस्तों ऑल ओवर अगर हम बात करें कंपनी कैसा रहा, कंपनी का परफॉर्मेंस जो है सर ठीक नहीं रहा है इस क्वार्टर में। अब हमें क्या करना चाहिए, क्या हमें बेच देना चाहिए? जी हाँ दोस्तों, आपको बेच देना चाहिए, लेकिन सारी क्वांटिटी नहीं, क्योंकि कंपनी बहुत छोटी है, माइक्रो कैप कंपनी है और हमें सारा पैसा अगर आपने किसी, किसी ने इसी में लगा रखा है तो ये आपकी गलती है। कुछ प्रॉफिट आपको बुक जरूर कर लेना चाहिए। रही बात रिटर्न्स की दोस्तों, तो कंपनी ने रिटर्न्स काफ़ी बना अच्छा बना के दिया है। इंडस्ट्री पी इसका 25 है और इस स्टॉक का जो है एक सौ इक्यावन है। सो शेयर बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड भी हो चुका है और कंपनी का क्वार्टरली रिजल्ट भी खराब आया है। अगर हम वन ईयर की बात करें दोस्तों, मैं यहाँ पर मैं आपको दिखा दूँ, वैसे मैक्सिमम चार्ट अगर मैं ओपन करता हूँ तो यहाँ पर 2017 से अब तक कंपनी ने चौदह सौ पैंसठ परसेंट का रिटर्न दिया है। और वन ईयर की बात करूँ तो एक साल में कंपनी ने हाईएस्ट पॉइंट को अगर हम टच करते हो तो यहाँ पर आपको दिखेगा 800% का रिटर्न है। ये मैक्सिमम मैंने टच किया तो 800% का रिटर्न, ठीक है। अब यहाँ पर कंपनी जो है सर कुछ महीनों के लिए हो सकता है, कुछ टाइम के लिए कंसोलिडेट फिगर में जा सकती है, ठीक है। इसमें मतलब आप ये मत सोचना कि जिस तरीके से हमेशा से कंपनी चल रही है ऐसे ही कंपनी चलती रहेगी। कंपनी ऑलरेडी अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे चुकी है। सो अगर आप प्रॉफिट बुक करना चाहते हैं तो कर सकते हो, लेकिन मतलब नील मत करना अपने डीमैट अकाउंट से इस शेयर को बिल्कुल नील मत करना। लॉन्ग टर्म में कंपनी अच्छा रिटर्न निकाल, निकाल, रिटर्न निकाल के देगी, क्योंकि अभी कंपनी माइक्रो कैप कंपनी है। सो इसलिए हम कंपनी अपने रिस्क को मैनेज करने के लिए हम कुछ प्रॉफिट बुक जरूर कर लेना चाहिए अपना, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपके शेयर दस पचास दस बीस गुना हो गया पैसा आपका, मान लीजिए आपने यहाँ कहीं पे बाय किया था, आपका पैसा दस बीस गुना हो गया है, तो अपने स्टॉक को फ्री कर दीजिए। मान लीजिए आपने दस हज़ार रुपये लगाए थे और वो दस बीस गुना हो गए, तो अपने स्टॉक को तो कम से कम फ्री कर ही दीजिए, ठीक है। बाकी डोंट वरी, लंबे समय में अच्छा खासा प्रॉफिट बना के दे देगी। कोई भी कंपनी क्वार्टरली रिजल्ट खराब होने से अच्छा आ, हम ये नहीं कह सकते कि कंपनी खराब हो गई। अगर वो कंसिस्टेंसी दिखाती है अपनी क्वार्टरली खराब, पुअर खराब दिखाती है, मान लीजिए दो तीन चार क्वार्टर कंसिस्टेंसी अगर खराब दिखाती है, तो हाँ हम कह सकते हैं कि कंपनी का पुअर मैनेजमेंट है और कंपनी परफॉर्मेंस नहीं कर पा रही है। सो एक क्वार्टर के बेस पर हम किसी कंपनी को खराब नहीं बोल सकते। सो डोंट वरी, आपके पास शेयर है तो आप इसको होल्ड कर सकते हो। सो फिलहाल कंपनी थोड़ी सी कंसोलिडेटेड फिगर में जा सकती है, थोड़ा सा इसमें ब्रेक लग सकता है चलने से, तो डोंट वरी, परेशान मत होइए और चाहो तो कुछ प्रॉफिट बुक कर सकते हो। सो वीडियो अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर जरूर कर लीजिएगा ताकि आपके पास नोटिफिकेशन आता रहेगा। ध्यान रहे कंपनी का स्टॉक का पी एक सौ इक्यावन हो गया है और शेयर का प्राइस, शेयर का सॉरी स्टॉक का पी हो गया है, इस कंपनी का पी हो गया है एक सौ इक्यावन और इंडस्ट्री का पी है ट्वेंटी फाइव। तो शेयर बहुत ज़्यादा ओवर वैल्यूड हो चुका है, प्रॉफिट बुकिंग भी हो सकती है इसमें, ठीक है। सो आपको परेशान नहीं होना है गिरावट से। So thank you watching and subscribe now.